हेलो स्टूडेंट्स, उम्मीद है कि आप सब स्वस्थ और कुशल हैं। बच्चों, आज हम आपके हिंदी पाठ्य पुस्तक से दूसरे अध्याय को पढ़ने जा रहे हैं। बच्चों, इस पाठ को हमने पिछली कक्षा में ही प्रारंभ किया था, जिसका एक अंश हमने पढ़ लिया था। यह एक कहानी है जिसका नाम है भिक्षा पात्र। पिछली कक्षा में हमने पढ़ा था कि एक बार महात्मा बुद्ध के समय देश में अकाल पड़ा। उन्होंने धनी नगरवासियों से अकाल पीड़ितों के लिए अन्न देने का अनुरोध किया। समृद्ध और धनी व्यक्ति स्वार्थी थे। वे बहाने बनाकर क्षमा मांगकर अलग हो गए। अब इस कहानी को हम आगे बढ़ते हैं। सभी धनी व्यक्ति एक दूसरे का मुँह ताक रहे थे। तभी भीड़ में से अचानक एक युवती सामने आई। युवती यानी कि एक लड़की सामने आई। वह थी भगवान तथागत के प्रिय शिष्य अनाथ पिंडत की बेटी सुप्रिया। वह अत्यंत दुखी लग रही थी। आँखों से बहते अश्रु पोंछकर उसने बुद्धदेव के चरण छुए और मीठे स्वर में बोली, भगवान, यह तुच्छ सेविका आपकी आज्ञा का पालन करेगी। अन्न की कमी के कारण जो लोग बेहाल हैं, वे सब मुझे अपनी संतान लग रहे हैं। नगर के हर आँगन में अनाज पहुँचाने का भार मैं लेती हूँ। यह कहकर सुप्रिया ने बुद्धदेव को आश्वासन दिया कि ये जो भूखे लोग हैं, ये सब मेरी संतान की तरह हैं और इन सब के घर अनाज का भार पहुंचाना मेरी ज़िम्मेदारी है और मैं इसे पूरा करूँगी। सभी आश्चर्यचकित रह गए। भला एक स्त्री इतने बड़े नगर के वासियों का पेट कैसे भरेगी? कुछ तो मन ही मन हंसने लगे, कुछ क्रोधित हो उठे, कुछ को सुप्रिया पागल लगी। किसी ने कठोर आवाज़ में ताना कसा, खुद को तो दाने दाने का अभाव है, फिर इतना बड़ा काम अपने सिर कैसे ले रही है? तेरे घर क्या भंडार भरे पड़े हैं? यह कहकर लोग उसे अनेकों ताने देने लगे। सुप्रिया सबके सामने सुर झुकाकर बोली, मेरे पास और कुछ नहीं, केवल भिक्षा पात्र है। भिक्षा पात्र के रूप में यह कटोरा है। मैं सबसे निर्धन हूँ, इसलिए मुझे मांगने में कोई लज्जा नहीं। हे प्रियजनों, आपकी दया के बल पर ही भगवान बुद्ध की आज्ञा पूरी होगी, मेरी शक्ति से नहीं। मेरा भंडार तो आप सबके घरों में भरा पड़ा है, यानी कि मेरे घर का अनाज जो है वो आपके घरों में भरा पड़ा है।
आप दया करोगे तो मेरा भिक्षा पात्र सदा भरा रहेगा। मैं बार बार आपके द्वार पर आऊँगी। आप जो कुछ भी देंगे वह भूखों को खिलाऊँगी। जब तक धरती माँ के आप जैसे पुत्र हैं, तब तक चिंता कैसी? सुप्रिया के ऐसे वचन सुनकर सभी धनी लोगों के सर झुक गए और वो शर्मसार हो गए। महात्मा बुद्ध ने मधुर मुस्कान के साथ अपना वरद हस्त आशीर्वाद के रूप में उठाया, यानी कि अपना हाथ उठाया और बोले, तथास्तु, तुम्हारा निश्चय पूरा हो। यानी कि तुमने अपनी मन में जो ठाना है, जो निश्चय किया है, वह अवश्य पूरा हो। धनी सेठों ने अपने भंडार सुप्रिया के भिक्षा पात्र में उलीच दिए, यानी कि उसका भिक्षा पात्र भर दिया। पात्र हमेशा भरा रहने लगा। समस्त नगरवासियों का उद्धार हो गया। किसी अकाल पीड़ित को भूखा नहीं रहना पड़ा। उधर वर्षा ने भी कृपा दृष्टि की और धरती की प्यास बुझाई। खेत फिर से लहलहा उठे, भंडार फिर से भर गए। तो बच्चों, देखा आपने, सुप्रिया ने एक सामान्य लड़की होकर इतने बड़े गांव में किसी भी अकाल पीड़ित को भूखा रहने नहीं दिया। इससे उसके महान त्याग की भावना छलकती है। तो बच्चों, ये थी कहानी भिक्षा पात्र। आप पढ़ाए गए पाठ का अभ्यास कीजिए। धन्यवाद।